आरोपी को लेकर परभनी से nagpur जा रही हरियाणा राज्य के पंचकुला की पुलिस की गाड़ी पीछे से एक ट्रक से टकरा गई और भीषण हादसा हो गया, जिसकी घटना समृद्धि हाईवे पर पंढरकड़ा गांव के पास सुबह के समय हुआ। हादसे में एक महिला पुलिस इंस्पेक्टर की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि हादसे में तीन कर्मचारी व आरोपी गंभीर रूप से घायल हो गए हैं।
जानकारी के अनुसार मृतका का नाम पुलिस इंस्पेक्टर नेहा चौहान है, जबकि सहायक पुलिस उपनिरीक्षक सुखविंदर सिंह, मीठू जगदा, चालक शम्मी कुमार व आरोपी वैद्यनाथ शिंदे गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। सावंगी पुलिस ने बताया कि सभी घायलों को इलाज के लिए सावंगी के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हरियाणा के पंचकुला थाने की पुलिस इंस्पेक्टर नेहा चौहान और उनके तीन कर्मचारी धोखाधड़ी के अपराध में आरोपी वैद्यनाथ शिंदे को परभनी से एचआर तक ले गए। बोलेरो क्रमांक शून्य तीन जीवी एक सात आठ दो पुलिस वाहन से nagpur जा रहे थे। समृद्धि हाईवे पर यात्रा के दौरान पंडारवाड़ा गांव क्षेत्र में पुलिस वाहन सामने से ट्रक से टकरा गया। इस भयानक हादसे में पुलिस वाहन का आगे का हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया। इस हादसे में पुलिस इंस्पेक्टर नेहा चौहान की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि पुलिसकर्मी व आरोपी गंभीर रूप से घायल हो गए। हादसे की जानकारी मिलते ही सावंगी थाने के पुलिस निरीक्षक धनाजी जालक संदीप खरात अपने अमले के साथ दुर्घटना स्थल पर पहुंच गए। जाम हाईवे पुलिस भी दुर्घटना स्थल पर पहुंच गई। सभी घायलों को तत्काल इलाज के लिए सावंगी के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया। आरोपी ट्रक चालक को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। सावंगी पुलिस ने मौके पर जाकर दुर्घटनाग्रस्त पुलिस वाहन को जब्त कर लिया है। थाना अध्यक्ष धनाजी चालक ने बताया कि पुलिस पदाधिकारी के पास एक ग्लॉक 9 एमएम पिस्टल व 15 राउंड सुरक्षित बरामद किए गए हैं। INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।